ये चमारों का देश है, ये बहुँ जोना का देश है, और ये लोगतन से चलता, तुम्हारे बापसन सविदान से नहीं चलता निसाने में चमारी हुए कि चमार तारकिक है, चमार विद्वान है, चमार डॉक्टर है, चमार इंजीनिर है, चमार जो ना प्रोफिशर है, चमार साइंटिस्ट है, चमार किसान भी है, चमार डारेक्टर भी है और चमार बहुत बड़ा इनको दर्द है कि ये डॉक्टर कैसे बन गया, इंजिनर कैसे बन गया, इसको बंगला कैसे मिल गया और ये जो ने तार्कीक है ये अमबेटगारवाद पर चलता है, ये बुद्ध के रास्ते पर चलता है जब यहाँ पर मुगल आए हमारे लोगों ने धरम चेंज नहीं करा हमारे लोगों ने नफरत जेली मनुवाद में लेकिन धरम चेंज नहीं करा हम बने रहे हम पिटते रहे हमने गुलामी सही लेकिन हमारे लोगों ने कभी भी मुगल नहीं बने लालस में बेटिया नहीं बे अगर शवीधान लागो हुआ तो सबको बराबर के अधिकार मिल जाएंगे इजुकन सबको मिल जाएंगी उसोने इसी तरह से RSS का जो blueprint है आज वो ये BJP सरकार लागो कर रही है जिस तरीके से जेवनू में लिखा है कि चमारो भारत छोड़ो तो बता तो कौन सा देश है हमारा हम चाहते हैं हमें बारत का टुकड़ा दे दीजिए हम अपना चमारिस्तान बनाएंगे हमें प्राउड होगा और आपकी उकात नहीं है इस देश में आज चमार जो है बहुत ताकतवर है वो तो रात कुचोरी शुबर में लिख दिया वो जो संगी लोग है जो मनुवादी लोग है जो नफरत फैलाते है अगर किसी के मा बाप ने दूद पिलाया है तो मैं बैठाओं मैं हाँ पर हूँ मैं कॉणली में रहता हूँ फेस्तिरी में रहता हूँ अगर किसी के बाप में हिम्मत है तो आए लिख के दिखाए ये चमारो का देश है ये बहुजोना का देश है और ये लोगतन से चलता तुमारे बाप से सविधान से नहीं चलता ये जो जेनू पे लिख दिया रात करंदेरे में तुम नामर्द लोग हो तुम नामर्द लोग हो तुमैं बालूम नहीं है दिश में जब दिश में स Cabinet लाग हुआ तो सविधान में एक है आर्टिकल 19 है, आर्टिकल पुल 341 है, 342 है 47 है, आर्टिकल सत्रे है उसमें सीधा सीधा है, वो सबका देश हो गया जो भी इस देश में आजादी के बाद में था, वो देश का नागरिक हो गया, किसी की उकात नहीं है जो उसको बाहर निकाल दे, या बाहर निकालने का नारा लिख दे, ये देश सब का है लेकिन डॉक्टर साब बड़ा सवाल ये है कि देश में 673 जातिया हैं, लेकिन निसाने पे कल चमारी क्यों है हमारे देश में? जिस तरीके से उन्होंने भीमा कोरे काम का युद धनला और वहां से अपनी जाडू हटवाई और जो बावा साब ने हमें अधिकार दिये सविधान लागू करके, तो इनके जो पेट में दर्द होता है ना, ये जो मन उलवाती लोग हैं, जो शंगी लोग हैं, जो मानवता बिस्वास हैं Sedatée को बिस्वास ने रिखते जो सभीधान में बिस्वास हैं ये लोग वो हैं, और देखे क्या है? इनको दर्द है, कि ये डAKTOR कैसे बने गया? इंजिनर कैसे बने गया? ये गारी कैसे चला रहा है? ये प्लेन कैसे, इसकी कोठी कैसे आगी? इसको बंगला कै अगर जाटव को नहीं रोका गया और यह पूरा जो OBC है जो हमारे देश में 60% है अगर ये इनके रास्ते पे चलगा तो ये जो मनुवादी है ना मुस्किल से 10-12% और उसमें भी जो 3-4% लोग है जो देश में नफरत करते हैं कि सारे लोग बुरे नहीं होते जो 15% लोग उसमें सारे लोग बुरे नहीं है उसमें 5-6% ऐसे जो देश में नफरत पहलाना चाहते हैं देश के ताने बाने को तोड़ना चाहते हैं तो यह उनके मूँपे जोड़दार तमाचा है और हमारे देश से लोग उनका विरोध करते रहेंगे और जो भी उनका सिश्टम है जो भी यह लोग जो भी सविधान पर हमला करते हैं च उनके खिराप ऐसा जहर कौन बर्राज जेन्यूंगी हमारे लोगों ने धर्म चेंज नहीं करा, हमारे लोगों ने नफरजेली मनुवाद में, लेकिन धर्म चेंज नहीं करा, हम बने रहे, हम पिटते रहे, छिटते रहे, हमने गुलामी सही, लेकिन हमारे लोगों ने कभी भी मुगल नहीं बने, लालस में बेटिया नहीं बीटि अंग्रेज भी आए अंग्रों जोग भी हमने कंप्रोमाइज किया हमने वहाँ पर क्या किया अपने लोगों को वहाँ पर सिख्षा में दी लेकिन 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 लोगों ने क्या किया इन लोगों ना अंग्रों से भी कंप्रोमाइज किया और जो जो पहले मुगल आये थे उ लेवर ज sk朋友 आदा है चमार को इनके पर द्रफज्सेयों में तरस भूल जाएंगे इनकों से लेड़ां हो नाफ डबा रखा हैं क्षमार भारत अगर्ष। ये तोष्क भी नहीं है देश के मूल निवासी है इनको डर है इनको मैंने कहाने इनको डर है चमार जो है चमार तार्किक है चमार जो है बुद्धु के रास्ते पे चला है चमार जोती बापूले के रास्ते पे चला है चमार जो हमारा गांधी के रास्ते पे चला है और जो चमार जो है हमारा संत कबीर के रास्ते पे चला है र कर रहे परदान की बात कर रहे तो कहां से आया यह बतलाब आया केबल के वाद्यों की वज़े से उनको ढर है के अंबेड़ करवादी को रोक नहीं गया अगर चमारों को टार्गेट नहीं किया तो जो हाती है भी-सी और लडाइए परिवार है, सब कुछ OBC के पास है, पूरा है, एजुकेशन है, पूरा खेती खलियान है, माइंड उसके पास है, मैनत कसे, लेकिन जिस तरीके से OBC को इन्होंने गुलाम बना रखा है, धरम के नाम पे, पाखंड के नाम पे, OBC का जो क्रीमी वर्ग है, वो इस लेर को तो इनका भारत में रहना इसको लोगों मुस्किल हो जाएगा, देश में जितने भी घोटा ले हुए आज तक, जितने भी घोटा ले हुए, देश साजाधी से पहले, जैस आजदी के बाद, एक भी चमार नहीं किया, ठीक है, एक नहीं नहीं देश छोड़ के भागे, नही ड्रामा बहुत करते हैं और आज भी जा रहे हैं आज भी जो साधी अमबानी की अपने बेटे के शादी कि है असी करोल एक नेक्कर पैनले वाले को पैनलो जो डान्स करता है वो असी कोल ले जाता है और परमबानी खुशी खुशी उसको देते थे, रियाना को 60 कोड़ देते थे, तो ये इनका भारत है, और ये कहते हैं कि भारत विश्गुरू बनेगा, ये भारत की कसम कहते हैं, ये दोगले लोग है, इनको भारत से कभी प्यार था है, इनको पैसे से प्यार है,